फुकरा और मनीषा की दोस्ती क्या टूट जाएगी? क्या ये दोनों वापस एक दूसरे से बात नहीं करेंगे? कल रात को मनीषा की एक बात जो है वो फुकरा को बहुत बुरी लगी और इसी बात को लेकर दोनों के बीच में झगड़ा भी हो गया है। लेकिन हम आपको बताएं कि किस तरीके से अब मनीषा फुकरा को बार बार मनाने की कोशिश तो कर रही है, लेकिन फुकरा है कि मानने को तैयार नहीं। फुकरा इस बात से बेहद नाराज़ है कि मनीषा ने उसको ज्ञानी क्यों बोला। उसने तो सिर्फ और सिर्फ एलविश, फलक और अविनाश की लड़ाई सुलझाने की ही कोशिश की थी। लेकिन यहाँ मनीषा का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है जो वो बताती हुई नज़र आई है और कहती हुई नज़र आई है कि ये लोग इसका बहुत फ़ायदा उठाते हैं और इसको पता भी नहीं चलता। ये स्ट्रॉन्ग है, इसके लिए बार बार इसको अपने साथ इन्वॉल्व कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे ये लगता है कि ये लोग इसके भोलेपन का फ़ायदा उठा रहे हैं। तो इस तरीके से परेशान दिखी है मनीषा फुकरा के लिए ही, लेकिन अब उसने बड़ा फैसला ले लिया है। वो आधी रात को जो है कप केक बनाती नज़र आई है। जी हाँ, मनीषा ने अभिषेक के लिए कप केक बनाए हैं। वो चाहती है कि वो अभिषेक को कप केक बनाकर मनाए और उसके लिए रात को वो स्वीट डिश बनाती हुई नज़र आई। आपको क्या लगता है कि क्या मनीषा वाकई में फुकरा को मना पाएगी? इन दोनों के बीच की जो लड़ाई हुई है, क्या वो सुलझ पाएगी? आपको इस बारे में क्या लगता है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपको क्या लगता है कि मनीषा ने ये जो दावा किया है कि फुकरा को लोग बेवकूफ़ बनाते हैं, उसका फ़ायदा उठाते हैं, उसे समझ में नहीं आता, क्या मनीषा फुकरा के बारे में ये जो राय रखती है या जो उसका कंसर्न है, क्या आप भी उस बात से सहमत हैं या नहीं? कमेंट में अपनी राय ज़रूर लिखें।